Hey guys, it's Manek here and welcome back to the channel. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो इंपॉर्टेंट प्राइस पैटर्न्स के बारे में, जो है upward sloping channel and downwards sloping channel. आगे बढ़ने के पहले make sure to smash the like button below and do not forget to subscribe to our channel as well. And चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Price action की एक अच्छी बात यह है कि आपको बिल्कुल भी दूसरे इंडिकेटर्स यूज करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आपको इंडिकेटर्स पसंद नहीं है, जैसे कि MACD, stochastic या कोई भी अदर इंडिकेटर जो भी है, वो अगर आपके लिए नहीं चलता है as a trader, there is no problem at all. Price action suffices, right? So price action में ही अगर आप फोकस करोगे, कुछ ही इंपॉर्टेंट प्राइस पैटर्न्स को अगर आप मास्टर करोगे, that is more than enough to be successful at trading. ऐसा भी नहीं है कि आपको सारे प्राइस पैटर्न्स के बारे में जानना है एंड उसके बाद ही आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन सकती हो। अगर आपने दो या तीन प्राइस पैटर्न्स में भी मास्टरी हासिल कर ली, that is all you need to become a successful trader. जितना टाइम आप स्पेंड करोगे चार्ट्स के साथ एंड उतना ही आपको प्राइस पैटर्न्स का एक फॉर्मेशन पता लगेगा एंड बहुत फेमिलियरिटी आपको देखने को मिलेगी प्राइस पैटर्न्स के साथ। सो, यहाँ पर हम upward channel as well as downward channel के बारे में डिस्कस करने वाले हैं एंड चलते हैं मेरे लैपटॉप स्क्रीन पे वेरी क्विकली ताकि हम जान सके कि upward channel downward channel exactly होता क्या है एंड कैसे हम इसको मे बी ट्रेड करने की कोशिश कर सकते हैं। सो गाइस, ये Groww वेब का प्लेटफॉर्म है एंड यहाँ पर हम upward channel and downward channel की बात करने वाले हैं। So first of all let's start with Nifty का वीकली चार्ट एंड यहीं पर हम upward channel को भी देख लेंगे एंड एक downward channel को भी देख लेंगे। रीसेंट एग्जाम्पल हम ले लेते हैं एंड यहाँ पर मुझे क्लियरली एक downward channel नजर आ रहा है, उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर आपको एक upward channel या downward channel ड्रॉ करना है, आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर ड्रॉ पे क्लिक करना है एंड आपको ये ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा चैनल का, इसी पे आपको क्लिक करना है एंड जो टॉप्स है उसको आपको मिला देने हैं। मैं आपको बता दूंगा कि कैसे हमें ड्रॉ करना है and all of that. So first of all तो देख लेते हैं कि ये चैनल एग्जैक्टली बोला क्यों जाता है। चैनल का मतलब बेसिकली ये होता है कि एक डिफाइंड रेंज में, चाहे वो अप साइड पे हो या डाउन साइड पे हो, प्राइस मूव हो रही है। सो, यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, इसको हम एक downward channel क्यों बुलाएंगे, because lower highs बनते जा रहे हैं एंड लोअर लोज बनते जा रहे हैं। सो, ये जो हाई था, अगर आप इसको कंपेयर करोगे, इस हाई को कंपेयर करोगे इस हाई के साथ, तो ये एक लोअर हाई है, राइट। सेम वेज अगर आप इस लो को कंपेयर करोगे इस लो के साथ, it is a lower low. So that is why ऐसे ही अगर फॉर्मेशन कंटिन्यू होते जाता है, जो एटलीस्ट आपको हाइज में देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर लोअर हाई बना, यहाँ पर अगेन एक लोअर हाई बना, एंड अगर इस लो के भी नीचे निफ्टी आ जाता है फ्यूचर में, अगर आता है तो ये भी एक लोअर लो बन जाएगा। And that is why this is called as a downward trading channel. So यहाँ पर हम ट्रेड्स कैसे ले सकते हैं जब भी हम चैनल की बात कर रहे हैं, वेरी सिंपल है, nothing complicated at all. So यहाँ पर आपको एक डिफाइंड रेंज देखने को मिल गया कि चलो अप साइड पे भी एक रेंज है एंड डाउन साइड पे भी आपको एक रेंज देखने को मिल गया चैनल बनाने के बाद।
जब भी ऐसे कुछ होता है कि लेट्स से कि अपसाइड पे फिर से टेस्ट हो रहा है, जैसे यहाँ पर हुआ एंड एक इन्वर्टेड हैमर बन गया, उसके बाद एक फॉलो थ्रू भी आपको देखने को मिला है, राइट। सो यहाँ पर ट्रेडर्स क्या करते हैं, जनरली यहाँ पर शॉर्ट चले जाएंगे एंड उनका स्टॉप लॉस क्या हो जाएगा, मे बी इस कैंडल के हाई के ऊपर हो जाएगा इन दी एंटिसिपेशन कि फिर से लोअर साइड जो चैनल का है वो टेस्ट हो सकता है। यही एंटिसिपेशन होता है, यही अजम्पशन होता है जब भी हम एक चैनल में ट्रेड कर रहे हैं। एंड अगर ऐसे कुछ हुआ कि बहुत ही ज़्यादा हफ्तों के लिए, बहुत महीनों के लिए हम इसी चैनल में रहे, तो चैनल टाइप ऑफ ट्रेडर्स को बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा एंड वो बहुत अच्छे से टॉप्स एंड बॉटम्स को गैस कर सकते हैं। सेम चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल रही होगी। अगर आपको ये लगता है कि चलो this is kind of a bottom formation, maybe आपको कोई चार्ट पैटर्न देखने को मिल रहा है या मे बी आपको ये एक बुलिश कैंडल नजर आ रहा है, हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, मे बी यहाँ पर लॉन्ग चले जाएंगे, इस चैनल के नीचे ही हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा इन दी एंटिसिपेशन की फिर से अगर अपवर्ड्स मूवमेंट आती है तो अपसाइड चैनल का टेस्ट हो सकता है। अब यहाँ पर downward channel में एक और चीज़ हो सकती है, यहाँ पर हमें अपसाइड पे ब्रेकआउट भी देखने को मिल सकता है, सो वो भी हम ट्रेड कर सकते हैं। सो यहाँ पर अगर ऐसे कुछ होता है कि हमें फिर से एक अपवर्ड्स मूवमेंट देखने को मिलता है, यहाँ पर आप प्रॉफिट्स तो जरूर बुक कर सकते हो अपसाइड जब भी चैनल पे रेजिस्टेंस आपको देखने का मिलेगा तभी। एंड अगर ऐसे कुछ होता है कि चलो आपने प्रॉफिट बुक कर लिया एंड एक मैसिव आपको ब्रेकआउट भी देखने को मिल रहा है, मे बी अच्छे वॉल्यूम्स के साथ, जब भी आप निफ्टी के फ्यूचर्स चार्ट को देखोगे आपको वॉल्यूम्स भी देखने को मिल जाएंगे। सो ब्रेकआउट को भी ट्रेड किया जा सकता है। ऑलवेज कीप इन माइंड, जब भी एक downward channel चल रहा है यानी lower highs and lower lows बनते जा रहे हैं, आपको सिर्फ अपसाइड ब्रेकआउट का ही देखना है, बिकॉज इसको आप एक फ्लैग काइंड ऑफ फॉर्मेशन भी बुला सकते हो। अगर आप जूम आउट करोगे आपको प्रीसीडिंग ट्रेंड का देखने को मिल रहा है, एक बहुत ही बड़ा एक अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है एंड उसके बाद जाके एक काइंड ऑफ फ्लैग फॉर्मेशन या downward channel फॉर्मेशन आपको देखने को मिल रहा है। सो अगर ऐसे कुछ होता है कि एक डाउन साइड पे ब्रेकआउट आता है, जनरली उसको ट्रेड नहीं किया जाता है जब भी हम downward channel की बात करें, because trend is already down. So हम कभी रिवर्सल का वेट करेंगे, जब भी एक upward channel का ब्रेकआउट आ जाएगा तभी जाके हम मे बी ट्रेड ले सकते हैं। एंड उस केस में क्या होगा, अगेन आप चैनल के अंदर का स्टॉप लॉस रख सकते हो। यानी लेट्स टेक एन एग्जांपल, और यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पर लेट्स से कि कंटिन्यू इसको सिलेक्ट कर दूंगा, here we go. ऐसे कुछ होता है कि लेट्स से कि मार्केट गोस अप, फिर नीचे आता है, फिर से ऊपर जाता है एंड यहाँ पर लेट्स से मुझे ब्रेकआउट देखने को मिल गया, राइट। सो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, जो downward channel था उसका मे बी एंड हो गया एंड अच्छे वॉल्यूम्स के साथ यहाँ पर आपको ब्रेकआउट देखने को मिल गया। मेरा स्टॉप लॉस इस केस में क्या हो सकता है, अगेन चैनल के नीचे ये जो पिवट पॉइंट बना हुआ है, या लेट्स जस्ट अज्यूम कि ये कैंडल का लो है, राइट। सो मैं इस कैंडल के लो के नीचे स्टॉप लॉस लगा सकता हूँ, जो जहां पर भी हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है उस कैंडल के नीचे मेरा स्टॉप लॉस हो सकता है। मेरा फर्स्ट टारगेट एटलीस्ट आप बोल सकते हो अपवर्ड्स चैनल हो सकता है, यानी जहां से चैनल की शुरुआत हुई थी just around its all time high, यानी निफ्टी का ऑल टाइम हाई 18,600 के आसपास था, सो वो मेरा फर्स्ट टारगेट हो सकता है। सो ये तो हो गई एक downward channel की बात। चलिए अब upward channel को भी डिस्कस कर लेते हैं। सो गाइस upward channel भी आपको यहीं पर देखने को मिल रहा होगा। This is once again Nifty का चार्ट, वीकली चार्ट पे ही हम है एंड यहाँ पर मैं अगेन एक चैनल बना दूंगा which is the upwards channel. So again मैं चैनल को सिलेक्ट करूंगा, ये मुझे टॉप्स नजर आ रहे हैं And here we go. So यहाँ पर एक चैनल आपको देखने को मिल गया। अगर आप चाहो थोड़ा सा एक्सटेंड कर सकते हो। यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, प्राइसेस जब भी इस चैनल में है, अगेन ये टॉप को टेस्ट किया, राइट, एंड नीचे आ गए। सो यहाँ पर इस पॉइंट पे आपको एटलीस्ट दो प्राइस पॉइंट्स मिल गए हैं। लेट्स सी आगे जाके हुआ क्या। आगे जाके अगर आप देखोगे अपवर्ड चैनल पे फिर से एक टेस्ट आपको देखने को मिल रहा है, एक छोटा सा इन्वर्टेड हैमर मिला, यानी हो सकता है यहाँ से थोड़ा सा सप्लाई आ रहा है मार्केट में, हो सकता है थोड़ा सा रेजिस्टेंस देखने को मिल जाए। अगर आप चाहते हो एक बेरिश कैंडल के कंफर्मेशन के लिए आप वेट कर सकते हो। एंड नेक्स्ट कैंडल अगर आप देखोगे तो it is confirming your bias, right. So यहाँ पर इन्वर्टेड हैमर आपको देखने को मिल गया, एक डोजी भी देखने को मिल गया। सो अपवर्ड्स ट्रेंड में अगर आपको एक डोजी देखने को मिलता है उसका मतलब क्या है कि थोड़ा सा अनसर्टेनिटी है, बुल्स श्योर नहीं है कि अपवर्ड ट्रेंड चलने वाला है या नहीं, या मे बी आप ऐसे भी मान सकते हो कि सेलर्स आ चुके हैं यहाँ पर। ऑल्सो आपको अपवर्ड चैनल का टेस्ट तो देखने को मिल ही रहा है, राइट। सो आप क्या अज्यूम कर सकते हो कि अगर मैं यहाँ पर शॉर्ट करता हूँ एंड मेरा जो स्टॉप लॉस है मे बी इस चैनल के जस्ट ऊपर रहता है, तो मे बी मैं एक डिसेंट डाउन मूव को एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। आगे जाके अगर आप देखोगे तो लेट्स सी कि एग्जैक्टली हुआ क्या। अभी तक चैनल के ऊपर नहीं गया है तो हमारा स्टॉप लॉस टेक्निकली हिट नहीं हुआ है। And here we go, right. So channel के ऊपर अभी तक नहीं गया है। एंड लेट्स सी कि अगर आपने सिर्फ इस कैंडल के हाई के ऊपर ही, यानी इन्वर्टेड हैमर के हाई के ऊपर ही स्टॉप लॉस रखा होता, मे बी वो चले गया, नो प्रॉब्लम एट ऑल। यहाँ पर आपको फिर से एक सिग्नल देखने को मिला, राइट। सो एक बेरिश इनगल्फिंग कैंडल है which is again a strong candle, channel के अंदर ही है अभी तक price, so no problem at all. ये ट्रेड भी हम ले सकते हैं। आगे जाके लेट्स सी कि एग्जैक्टली हुआ क्या। Okay, here we go. So यहाँ पर आपको एक मैसिव डाउन मूव देखने को मिला, बट एक रिकवरी भी देखने को मिली, बट हमारा स्टॉप लॉस का हिट हुआ है नहीं, right. So let's move forward once again and here we go. Finally आपको एक डाउन मूव देखने को मिल गया। एंड अगर आप देखोगे तो जो अपवर्ड्स चैनल था वो डाउन साइड पे ब्रेकआउट भी हो गया है। सो upward channel में हमेशा आपको डाउन मूव का ही देखना है, बिल्कुल भी आपको अप साइड पे ब्रेकआउट को ट्रेड नहीं करना है। ये वंस अगेन upward channel क्यों माना जाता है, बिकॉज आपको higher highs and higher lows देखने को मिल रहे हैं, राइट। सो ये हाई एक हायर हाई है compare to this high. Likewise ये भी हाई को अगर आप देखोगे this is a higher high compare to this high. Lows की भी आप बात कर सकते हो, तो ये लो को अगर आप देखोगे it is higher than this low and likewise यहाँ पर तो ब्रेकडाउन आपको देखने को मिल गया, so no problem at all. So जैसे हमने डिस्कस किया, अगर एक डाउन साइड पे भी ब्रेकडाउन आ जाता है, मे बी मैं यहाँ पर भी शॉर्ट जा सकता हूँ इन दी एंटिसिपेशन कि चलो upward channel तो ब्रेकडाउन हो गया है, यानी हो सकता है कि एक डाउन मूव चालू हो जाए। लेट्स सी कि मैंने इस कैंडल के बाद यहाँ पर मैंने शॉर्ट कर दिया, इस कैंडल के हाई के ऊपर या मे बी इस चैनल के जस्ट अंडर मेरा स्टॉप लॉस हो जाएगा, राइट। एंड लेट्स सी कि आगे जाके एग्जैक्टली हुआ क्या। आगे जाके अगर आप देखोगे तो ऑब्वियसली बहुत ही मैसिव एक डाउन मूव आ गया था, आपको मार्च 2020 को के बारे में याद होगा, राइट। सो यहाँ पर बहुत ही मैसिव एक डाउन मूव आ गया एंड ये जैसे ही चैनल का ब्रेकडाउन हुआ, एक क्लोज आपको देखने को मिल गया चैनल के नीचे, वंडरफुल एक डाउन मूव आपको देखने को मिला ऑफ ऑलमोस्ट यहाँ से अगर आप देखोगे 10,500 के आसपास आपने मे बी शॉर्ट किया होगा according to this channel breakdown, आपको 9500 तक निफ्टी जाके देखने को मिला। सो, क्या ऐसी चीज हमेशा रिपीट होगी, यानी आप upward channel का ब्रेकडाउन अगर आप ट्रेड करोगे तो क्या आपको हमेशा ऐसा एक मैसिव डाउनवर्ड्स ट्रेंड देखने को मिल सकता है? Very unlikely, right? But at least आपको मिनी थोड़ा सा भी ट्रेंड देखने को मिल गया, that is more than enough, right? So आपने रिस्क थोड़ा सा ही लिया और आपको यहाँ पर इस केस में रिवॉर्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छे से मिल गया होगा। सो, यहाँ पर हमने क्या क्या चीज़ें डिस्कस की, हमने टारगेट्स के बारे में भी डिस्कस कर लिया कि कैसे हम अगर अपसाइड पे चैनल पे शॉर्ट करते हैं तो हमारा डाउनवर्ड्स जो एरिया है वहां पर हमारा टारगेट हो सकता है। हमने स्टॉप लॉस के बारे में भी डिस्कस कर लिया कि अगर एक ब्रेकडाउन आपको देखने को मिल गया तो चैनल के आप जस्ट अंडर वापस से एक स्टॉप लॉस रख सकते हो, यानी मैं अगर यहाँ पर एक्सटेंड करने की कोशिश करूँ अपसाइड पे, so let's say over here, right? So यहाँ पर मुझे चैनल देखने को मिल रहा है, मेरा जस्ट चैनल के अंदर ही यहाँ पर ही स्टॉप लॉस हो सकता था या मे बी इस कैंडल के ऊपर भी स्टॉप लॉस हो सकता था। दो टाइप ऑफ ट्रेड्स के बारे में भी हमने बात कर ली कि अगर एक upward channel पे रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलता है आप तभी सेल कर सकते हो, शॉर्ट सेल कर सकते हो। लाइकवाइज अगर आपको ब्रेकडाउन देखने को मिलता है आप तभी भी शॉर्ट सेल कर सकते हो। एंड सेम चीज हमने डाउनवर्ड चैनल के बारे में भी बात कर ली। सो होपफुली यहाँ पर आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि कैसे आप upward channel को as well as downward channel को ट्रेड कर सकते हो। हमने वेरी सिंपली एग्जाम्पल्स देखने की कोशिश की है कि कैसे आप टारगेट्स सेट कर सकते हो, कैसे आप स्टॉप लॉसेस सेट कर सकते हो with the help of these channels. अगर आपको कोई और प्राइस पैटर्न चाहिए जो हम इस चैनल पे कवर करें, आप डेफिनेटली हमें कमेंट्स सेक्शन में बता सकते हो। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, make sure to smash the like button below. Also do not forget to subscribe to our channel as well. मैं आपको मिलता हूँ अगले वीडियो में। Bye bye.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Please read the risk disclosure documents carefully before investing in equity shares, derivatives, mutual fund, and or other instruments traded on the stock exchanges.